हेलो एवरीवन, आज मैं बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ मैंने चावल का आटा ले लिया है एक कप और दो हरी मिर्च ले ली है बारीक कटी हुई, बारीक कटी हुई प्याज ले ली है एक और एक कद्दूकस की हुई गाजर ले ली है और हरा धनिया डाल देंगे इसमें। और यहाँ मैंने गोभी भी ले लिया है कद्दूकस करके, तो आप भी अपनी मनचाही वेजिटेबल इसमें डाल सकते हैं। तो अब इसमें पानी डालकर इसका एक घोल बना लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे इसमें। तो इस तरह से एक पतला घोल बना के तैयार कर लेंगे इसका। तो ये बनकर तैयार है। अब इसे ढककर रख देंगे थोड़ी देर के लिए। बना रही हूँ, उसके लिए मैंने तिल को ले लिया है भून करके और मूँगफली भी भून करके ले ली है और हरी मिर्च डाल देंगे इसमें और अदरक डाल देंगे और नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और पानी डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे इस तरह से। तो ये चटनी तैयार है। अब इसमें तड़के के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल ले लिया है, उसमें मस्टर्ड डाल देंगे और रेड चिली डाल देंगे, सूखी साबुत लाल मिर्च और करी पत्ते डाल के इसमें तड़का लगा देंगे इस तरह से। तो ये चटनी भी तैयार है। अब यहाँ पे हम जो डोसे का बैटर हमने बनाया था उसको इस तरह से यहाँ पे एक चम्मच ऑयल डाल के इस तरह से डोसे को फैला देंगे बैटर को और इस तरह से ये क्रिस्पी बन के तैयार हो जाएगा। तो ये ये ब्रेकफास्ट पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाता है और आपको ये कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.